नमस्कार आप देख रहे हैं आज की ख़वर में हूँ आपके साथ शवानी पांडे सूपर साइकलो नमफान के आज पश्चिम बंगाल के तट पट टकराने की संभावना है इस दौरान 155 से 185 किलोमीटर प्रति घंडे की रफतार तक हवाय चलने और भारी बारिश होने का भ भारत मौसम विभाग की मुताबक इस दौरान बंगाल की तटी जलू में भारी बारिश होगी और समुद्र में 4-5 मीटर उची लहरे उठेंगी मौसम विभाग की अनुसारी चक्रवात उत्तर और उत्तर पश्चिम दिशा में काफी रफतार से आगे बढ़ रहा है अनुमान है कि इसकी गती अभी और बढ़ेगी साइकलोन अमफान आज दोपेड तक पश्चिम बंगाल के दीघा और बंगलदेश के हादिया में टकरा सकता है चक्रवाती तूफान ओडिशा के पारदीब तट के पास पहुँचने वाला है सुबा साड़े आठ बजे ये मात्र पारदीब तट से 120 किलोमीटर दूर पूर दक्षण पूर में था ये सुन्दरवन के पास है मौसम विभाग ने दोपेड तक इसके तट से टकराने की संभावना जिताई है तूफान के खत्रे को देखते हुए ओडिशा में 1704 कैंप बनवाए गए हैं साथी एक लाग 1975 लोगों को तटी इलाके से दूर ले जाया गया है मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवाद की रफतार काफी तेज बढ़ रही है चक्रवाद अमफान अपने केंद में 200 किलोमीटर प्रदी घंटे की रफतार से आगे बढ़ रहा है जिनमें जरुवत पढ़ने पर तटवर्ती इलाके में लोगों को रखा जाना है इससे पहले ही यहां मच्वारू और समुद्र के किनारे डहने वाले लोगों को वहां से हटा लिया गया है तो चक्रवाद अमफान की खबरें आप लगातार कई दिनों से सुन रहे होंगे यह लगातार भीशन रूप लेता जा रहा है जिसको लेकर मौसम विभागने भी चितावनी दी है इसके साथ आप देखते रहे हैं आज की खबर अमस्कार